Good morning students, today we are going to do the exercise 5 of chapter 6. इसमें हमें prime factorization करना है, total हमें 12 sums दिये हुए हैं, और इनका prime factorization करके हमें इनके factors पता लगाना है. Let us see, the first one is 12, okay? Prime factorization करने के लिए हमें वही काम करना है जैसे कि हम factors निकालने के लिए करते थे. यानि basically हमें ये देखना है, ये किसकी table में आता है और कितने पे आता है. अब सबसे पहले हम सबसे छोटे prime factor से शुरू करते हैं, यानि की two से. Prime factorization करने के दो method हैं, एक तो tree method और एक division method. मैं आपको पहले sum के लिए दोनों ही करके दिखा देती हूँ, आपकी book में tree method से दिया हुआ है, आपको उसी से करना है. ठीक है? चलिए देखते हैं, जैसे ये है 12, तो हमें ये देखना है, one की table में तो ये आता है, one को हम consider नहीं करेंगे, क्योंकि one ना prime है और ना ही composite है, हमें सर्फ prime numbers को consider करना है, हम two को देखेंगे, तो two की table में 12 आता है, six के उपर, फिर दुबारा six किसकी table में आता है, again two की table में आता है, कितने पर आता है, three पर आता है, अब three जो है, वो two की table में आता नहीं है, three आता है अपने खुद की table में, ठीक है, तो ये हो जाएंगे इसके prime factors, prime factors होंगे इसके two और three, ठीक है, 12 के जो prime factors है, वो main है, two and three, हम इनको लिखेंगे, अगर हमें लिखना है, तो two multiply, two multiply, three, इस तरीके से लिखेंगे, इस तरीके से हम इनको लिख देंगे, three method से क्या है, सेम तरीका वही है, बस थोड़ा सा format इसका बदल जाता है, आपको इसके पहले दो factors लिखने हैं, और वो क्या है, two और six, two six जा, 12 होता है, फिर आप two को तो आप आगे कर नहीं सकते हैं, break नहीं कर सकते हैं, six होता है, two multiply three, ठीक है, तो इस तरीके से इसके prime factors भी क क्या आजाएंगे, two multiply two multiply three, ये जो है tree method है, और ये जो है वो long division method है, दोनों ही method से factor सेम आते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती, same answer आएगा, method अलग-अलग है, ये division method है, ये tree method है, आपको इस तरीके से अपनी notebook में करने हैं, ये देखिए बिटा, इसमें जितने भी number given है, ये सारे पहले two से ही divide होंगे, ठीके मैंने सबको देख लिया है, सारे के सारे even number है, और पहले two से divide होंगे, तो अगर आपको थोड़ी बहुत problem हा रही है, तो आप अपने right margin में two से divide करके लिख सकते हैं, एक बड़ा number में आपको करके दिखाती हूँ, चलिए 64 का करते हैं, या 72 का, 72 क करते हैं, अब 72, यहां देखें, लास्ट में जिसके 2, 4, 6, 8, 0 आएगा, वो two से divide होगा, आपको नहीं पता कि 72, two पे कहां जाता है, two की table में, तो आप simply इसको divide कर लेंगे, ठीक है, तो 23 जा आजाएगा, आपके पास six, यहां one बचेगा, और यहां हम two descent कर लेंगे, और 26 जा 72, और इसी तरीके से आप यहां लिख लेंगे, पहले आपका आएगा two, यहां आपका अगला factor हो गया, 36, two को आप as it is रहने देंगे, 36 के भी last में six है, तो यह भी two की table में जाएगा, इसको भी आप करके देख लेंगे, वैसे तो इतने table आपको आने चाहिए, कि 18, two जा 36 होत रखेंगे, इस two को भी ऐसे ही रखेंगे, और 18 हो जाएगा two multiply nine, ठीक है, इस two को आप यह ही रखेंगे, क्योंकि two से छोटा कोई prime है नहीं न, और यह हो जाएगा आपका three multiply three, तो इसके जो है 72 के prime factors आपके पास आएगे two multiply two multiply two multiply three multiply three, अब जब इन सब को multiply करेंगे तो आपके पास अंसर के आएगा, 72 आएगा, ठीक है, यह आपको अपने right margin में करके रखना है, इसको आप अपने यहां sum के आगे नहीं आने देंगे, ठीक है, यह आपकी right margin में होना चाहिए, अगर आपको नहीं आ रहा है तो, एक और question हम discuss कर लेते हैं, इसमें सबसे बड़ा और रह ग लिख लेंगे, 25 जा, 10, एक 0 बचके यहां लगा देंगे, 52 जा, 100, ठीक है, यहां लिख देंगे, 50, इस 2 को ऐसे ही रखेंगे, 50 के भी last में 0 है, यह भी 2 की table में जाएगा, नहीं आता, तो करके देख लीजिए, ठीक है, 22 जा, 4, 1 बच गया, 10, 0 डिसेंट करेंगे, 25 जा, 10, तो 25 जा, हमारे पास क्या आया, 50 आया, यहां हम लिख देंगे, 25, ओके, यह 2 आ गया अब ना, यह 2 आ गया, और 25 को हम क्या लिख सकते हैं, 5 multiply 5, 5 भी तो prime नंबर है ना, तो इसके prime factors हमारे पास हो गए, 2 multiply, 2 multiply, 5 multiply, 5, ठीक है, जब इन सब को multiply करेंगे, तो हमारे पास आएगा 100, यह इस तरीके से आप 100 का करेंगे, एक और question हम कर लेते हैं, 88 के लिए, यह देखे, इसमें बहुत सारे बच्चे, वैसे तो बहुत easy हो जाता है, इसका 11 multiply 8 हो जाएगा, 8 को आफ फिर से 2, 2, 2 में तोड लेंगे, ठीक है, लेकिन जो logic है, वो क्या है, कि हमें पहले prime factor से ही शुरू करना है, prime number से ही शुरू करना है, यह 2 की table में जाएगा, ठीक है, और 2 की table में अगर आपको नहीं आ रहा है, तो आप right margin पे कर लेंगे, 24 जा 8, फिर से 8 को descend किया, 24 जा 8, यानि क्या आया, 44, ओके, यह 2 as it is रहेगा, फिर से यह 2 की table में जाएगा, और अब की बार 2, 2 तू जा 4, 2 तू जा 4, यानि 22, यह 2 रहेगा, यह 2 as it is रहेगा, यह फिर से 2 की table में जाएगा, और कितने पे आएगा, 11, 11 तू जा 22, तो अब हमें पता चलेगा, यह 3 के 3 क्या है, prime numbers है, दोनों के दोनों, 2 भी और 11 भी, इन सब को अगर हम multiply करेंगे, तो हमारे पास क्या ठीके बिटा, इस तरीके से आपको पूरी exercise कर लेनी है, 12 sums है, 4, 5 मैंने करके दिखा दिये हैं, कोई भी doubt हो, आप मुझ से पूछ सकते हैं, thank you